हेलो भाई गुड़ी इबनिंग देखिए आज मैं यहां ग्राम बोहन्ड में आया हुआ हूँ जो कि यहां पर बजरंग बली जी का मंदिर बना हुआ है काफी अच्छा मंदिर बना हुआ है मंदर के अंदर देखें यहां पर काफी अच्छा मूद्य बनी हुए देखिये भाई यह मैंड गेट कि जो की कृवेश द्वार है यहां से मंदर के ओप देखिए हम मंदर के अंदर आ चुके हैं आपको दिखा रहे हैं मंदर में काफिछी यह नहीं है यहां पर कि देखिए कितना अच्छा मंदिर ही बहुत की हैं और बहुत पुराना मंदिर ही ए यह सुद्धिर में बढ़िया साफ सपाई ही है यहां पर फेड़ पूदी हरी बरे लगे हुए है कि देखिए आप कितनी अच्छी साफ सपाई हैं आपका काफी पेड़ पौदे लगे हुए है यह मंदर की बॉन्ट्री है जो भी चारो तरब से बनी हुई है कि देखिए आप काफी अच्छा बना हुगा है कि देखिए काफी मैदान है मंदर के पास और यहां पर काफी लोग आते हैं लबबा जी के दर्शन करने के दिए यह बहुत पुराना मंदर भी है यह देखिए तो संदमात्मा बाबाजी की तस्वीर है कि देखिए यहां पर द्राम मणों के दिए रुखने की दिवस्ता भी है यहां पर जगी भी होती है देखिए यहां हर साल पुरा जग होता है जो कि यहां काफी दूदू से बाबा लोग संदमात्मा जी आते हैं तो उनके रुखने के दिवस्ता भी है यहां पर देखिए पैकर माहली नीचे वाला जो आपको दिखा रहा हूं कि देखिए काफ यह अच्छा बना हुआ है कि देखिए आप कि देखिए नारी लगर वत्ती पड़े हुए है आप लोग आते हैं सड़ाने कि देखिए जस्ट साइड में जो की संकर जी का मंदिर बना हुआ है कि देखिए सिर्टिंग है कि बहुत अच्छी पिंडी है कि अच्छी पिंडी है कापी साप सपाई यह मंदिर के यहां देखिए दान पेट का भी रख जो हुए है यहां पर कापी साप सपाई है यहां पर देखिए कि तनी अच्छा मंदिर लग रहा है पूरे मंदिर में टेल बगएरा पत्थर लगा हुआ है कि अच्छा मंदिर के पास है यह मैंन पेकरमा है कि अच्छा मंदिर बना हुगा साप सपाई है यह संकर्जी का मंदिर है जो कि शिगलिंग है कि आप अच्छी पिंडी बनी हुई है कि अच्छी अच्छी मूर्थ लगती है आप अच्छी मूर्थ लगती है कि देखें आप कि मंदिर के अंदर भी काफी साप सपाई विवस्ता ठीक ठाक है यहां पर कि जो भी यहां बाबाजी रहते हैं काफी साफ सफाई रखते हैं ठीक ठाक देखिए कि में अच्छी तस्वीर वनी हुए बबबाजी की कि दर्शन करने के लिए कि देखें आप कि दर्शन करने के लिए बहुत की बड़ी मूर्ची गने रही है कि यह चैनल भी लगा हुआ है कि अ